Surameraya majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surameraya majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Sudhir Raj sir.
Hi sir.
जी सर, आ गया मैं।
जी।
वैसे तो आज की जो मुख्य चर्चा है वो आरक्षण पे है, प्रमोशन में जो REARVATION है उसके ऊपर है, मगर हमारी तो रोज ही जो चर्चा है वो मुख्य लगभग इसी के आसपास ही घूमती है। एक बहुत कड़ाके की ठंड में, कड़ाके की ठंड मतलब माइनस का टेम्परेचर, और माइनस के टेम्परेचर में बर्फ पड़ती हुई आसमान से, तो एक बहुत गरीब सा, कम कपड़ों में फटे हाल सा एक आदमी एक कोने में बैठा हुआ था। एक अमीर को जो हीटर में रहता था, बड़ी-बड़ी गाड़ियों में, गाड़ियों में रहता था, बड़े-बड़े कंबलों में, बड़े-बड़े कोटों में, उसने सोचा अपनी स्थिति देख के कि तो मर जाएगा ठंड के मारे, थोड़ा इसको बचाना चाहिए, दया आ गई क्योंकि कहीं वो मानव रहा होगा थोड़ा बहुत। तो उसने उसको कहा कि मैं आपके लिए गर्म कपड़े लेके आता हूं और आप यहां रुको। वो उसके घर के बाहर कहीं कह के चला गया। अमीर आदमी था, जाके उसने ठंड से बचने के लिए दो चार पैक लगाए दारू के, और दारू के नशे में भूल भाल गया कि वो बाहर कुछ कह के भी आया है। सुबह पता चला कि बाहर एक बूढ़ा आदमी मरा हुआ पड़ा है। तो उसे समझ में आया कि उसको तो कंबल देने थे, तो उसे समझ में आया कि अगर कंबल देता तो मैं <clears throat> ठंड से वो बच जाता। तो जब बूढ़े आदमी के पास गया वो, क्योंकि उसको थोड़ी ग्लानि हुई, तो उसके हाथ में एक कागज था। उस कागज पे लिखा हुआ था कि अगर आप मुझे उम्मीद ना दे के जाते तो मैं मरता नहीं, क्योंकि उसको कंबल की उम्मीद हो गई और उसको ठंड का एहसास होने लगा कि वो ठंड है, तो उसका जो मन और मस्तिष्क है वो ठंड से लड़ने की बजाय कंबल के ख्वाबों में चला गया और कंबल की गर्मी लेने लगा। फिर उसके शरीर में जो मन ने, जो मस्तिष्क ने उसके ने उसको ठंड से रोकने के लिए, लड़ने के लिए पावर दे रखी थी, वो पावर चली गई उसकी। मनोविज्ञान के रूप में शरीर काम करता है, बुद्ध ने बताया है, और इसलिए उसको ठंड लगी और मर गया। इससे पहले वो लगातार ठंड से लड़ रहा था और जीत रहा था। ऐसे बहुत सारे केस हैं जहां लोग परेशानियों से लड़ते हैं, जीत जाते हैं और बड़े स्ट्रांग होके आते हैं। और ऐसे बड़े सारे केस हैं जहां लोग खूब ठूस ठूस के खा रहे हैं और उसके बाद डायबिटीज से मर जाते हैं, घरों में मोटे हो के मर जाते हैं।
ये इसलिए कहानी आपको बता रहा हूँ क्योंकि उम्मीद जो होती है वो अच्छी भी होती है, कहते हैं उम्मीद का दामन नहीं छोड़ना चाहिए, और उम्मीद मौत का कारण भी होती है। अगर आप बिना अकल के, बिना वाइजली, बिना सोचे समझे, बिना जागृत के, बिना जानकारी के आप उम्मीद लगाओगे तो वो एक अंधी टनल होती है जो जिसका कोई अंत नहीं होता। ऐसी गुफा होती है जिसके अंदर दूसरा एंड ही नहीं होता, जहाँ रोज आप पार निकल ही नहीं सकते, उसमें गुफा में फंस जाओगे, मर जाओगे। तो अंधी उम्मीद नहीं होनी चाहिए। ये जो आरक्षण का खेल है भारत के अंदर जो चल रहा है सरकारी नौकरियों में, ये अंधी टनल है, अंधी गुफा है ये। और इस अंधी गुफा में हमारे लोग खूब मेहनत कर रहे हैं पार निकलने के लिए, मगर उसका जो दूसरा एंड है वो तो है ही नहीं, बंद पड़ी है वहाँ से, तो टकरा टकरा के इसमें मर जाते हैं और कुछ प्राप्त नहीं होता। क्योंकि आरक्षण दरअसल हमारी मर्जी के बिना हमें मिला है, हमने नहीं मांगा था आरक्षण, हमें मिला तो हमने इसका इस्तेमाल किया, इसका उपयोग किया। तो इसका उपयोग, इसका उपयोग करके जब हमें दो पैसे और सरकारी नौकरी और कुछ अधिकार मिलने लगे, थोड़े से अधिकार, तो ये भी उनसे झिले नहीं। किनसे नहीं झिले? जिन्होंने हमारी राजगद्दी ले रखी है, जिन्होंने हमारा राज शासन ले रखा है, जिनके हम राजा रहे हैं, जिनके हम शासक रहे हैं, उनसे नहीं झिला। क्योंकि पेट में रोटी पड़ेगी और शासन प्रशासन के बारे में बात समझ में आएगी तो सीधे सीधे सत्ता प्राप्त करेंगे, और वो हुआ भी। हमारे लोगों ने सरकारी नौकरी से प्राप्त करते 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 सत्तर साल में मुख्यमंत्री की सीट प्राप्त कर ली और प्रधानमंत्री के दावेदार हो गए। ये नियम है इस बात का कि अगर थोड़ा सा भी हमें, थोड़ा सा भी जागृति का एहसास कहीं हो जाए, कुछ मिल जाए, तो हम अपनी मंजिल बहुत तेजी से प्राप्त कर लेते हैं। तो जब हम मंजिल को प्राप्त कर रहे हैं तो मंजिल को प्राप्त करने के लिए सामने वाले भी तो तैयार बैठे हैं कि इनकी मंजिल ना प्राप्त हो, तो उन्हें पता है कि हम कहाँ से आगे बढ़ रहे हैं, तो हम नौकरियों से आगे आगे बढ़ रहे हैं। इससे हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं, हमारे शरीर पर मांस आ गया दोबारा से, हमारी बुद्धि तेज हो गई दोबारा से, हमें पूरा खाना पानी मिल रहा है तो अकल काम करती है, शरीर काम करता है। आरक्षण से परेशानी नहीं है उनको। कोई ये कहता हो कि आरक्षण से परेशानी है, क्योंकि आरक्षण तो बहुत तरह का चलता है। हैंडीकैप्ड का आरक्षण है, नौकरी का कोई मर जाए उसका आरक्षण है, कोई स्पेशल कोटा है उसका आरक्षण है, और उसकी तो बात छोड़ो, अब तो इलीगल आरक्षण भी चलता है भारत में जो संवैधानिक है ही नहीं, आर्थिक आधार पर भी आरक्षण चलता है, जो आनन फानन में दो दिन में पास हो गया, लागू हो गया, और जो किसी कोर्ट ने रोका ही नहीं आज तक, जबकि कोर्ट में केस है, रोका नहीं, इलीगल, असंवैधानिक, जो जिसमें संविधान में है, संविधान की धज्जियाँ उड़ाते हुए, इसका मतलब आरक्षण से दिक्कत नहीं है। आरक्षण हमको ना मिले, नौकरी हमको ना मिले, किसी भी तरह से इससे दिक्कत है।
आरक्षण से अगर दिक्कत होती तो आरक्षण खत्म करने वाले अपने लिए आरक्षण क्यों लेके आते? आरक्षण तो प्यार है उनको, इसलिए कह नहीं सकता कोई भी कि आरक्षण के दुश्मन है। आरक्षण के दुश्मन नहीं है भाई, दुश्मन इस बात के हैं कि आप जहाँ जा रहे हो वहाँ से राजा का और राजशाही का रास्ता खुलता है। आपको सरकार में एक एक जो काम होते हैं, सरकार कैसे काम करती है, कैसे नियम काम करते हैं, कैसे कानून काम करते हैं, कैसे पॉलिसी काम करते हैं और कैसे वो 20 लाख और 30 लाख और 40 लाख करोड़ के जो बजट हैं वो कैसे बढ़ते हैं, ये सब आपकी जानकारी में रहता है। तो वहाँ से हटा दो इनको, तो जानकारी नहीं होगी तो जो चाहे वो कर लो। कोई सरकारी दफ्तर है, अगर वो सरकारी दफ्तर में सरकारी दफ्तर नहीं रहेगा, प्राइवेट रहेगा, तो हम लोग आएँगे नहीं, तो हमें पता नहीं चलेगा कि दफ्तर में क्या हो रहा है, फिर तो कुछ भी बना दो, कुछ भी कर लो, ये दिक्कत है। इसलिए संवैधानिक आरक्षण को खत्म करने की हिम्मत नहीं हो पाई, तो पहला उपाय उन्होंने संवैधानिक आरक्षण पे हमला किया। एक तो कमाल की बात यह है कि आरक्षण संवैधानिक चीज है और इस संवैधानिक चीज का कोई कानून नहीं है। यानी आरक्षण अगर किसी ने नहीं दिया, पूरा नहीं किया, तो उसकी पनिशमेंट नहीं है। आरक्षण दे या ना ना दे, तो खुला खेल चल रहा है कि इनका जो अधिकार बाबा साहब लेके आए थे उसको कितनी तरीके से खत्म किया जाता है। इसकी मिसालें अगर आप इस पे जाओगे तो किताबें लिख जाएँगी। पहली बात तो इसका कानून ही नहीं है। शुरू में ये दिया ही नहीं गया, ये कह दिया गया कि पढ़े लिखे लोग लोग ही नहीं हैं, और जब पढ़े हुए लोग लिखे लोग आए तो उनको कह दिया कि ये इसके लायक नहीं है, ये इसके फिट नहीं है। और जब वो फिट हो गए तो कहते ये यहाँ ये लागू नहीं होता। बहुत सारी बातें लगाई और जो आरक्षण से कुछ नौकरियाँ मिल भी गई तो उसमें जो REARVATION का प्रमोशन होना था वो नहीं दिया, क्योंकि सबसे नीचे रखा, सबसे नी-, नीचे रखा तो उनकी प्रमोशन नहीं होती है, वो वैसे रिटायर हो जाते हैं। तो प्रावधान बना के इनको प्रमोशन भी उन्हीं के अनुपात में देना चाहिए, तो उससे भी दिक्कत हो गई कि ये प्रमोट होके हमारे बराबर में आ जाते हैं। तो आरक्षण पे जितनी भी चीजें चलती रहीं उसको खत्म करने के लिए कई तरफ से काम चलता रहा। दरअसल हमारे अधिकार जो बाबा साहब सेपरेट इलेक्टोरल लेके आए थे, पहले तो वो खत्म किया और वो खत्म करके आरक्षण का झुंझुना पकड़ा दिया, और फिर आरक्षण के झुंझुने को खत्म करने के लिए बहुत सारी चीजें शुरू से लागू हो गई। तो कुछ लोग आए, कुछ लोग पढ़ने लगे, तो वो खटक गए आँखों में कि ये कुछ भी बहुत हैं, ये जो कुछ हैं ये अपने लोगों को जानकारी देते हैं, ये बताते हैं, ये भी खतरनाक हैं, ये भी हमारी पोल खोल देंगे, इनको सवाल जवाब आता है, एक एक चीज आती है तो ये बता देंगे कि कैसे काम होता है कैसे नहीं, तो हम चोरी चकारी नहीं कर पाएँगे, इसलिए इनको हटाओ यहाँ से। तो उसको हटाने के लिए सरकार ने ओएम ऑफिस ऑर्डर निकाले, ऑफिस मेमोरेंडम निकाले, जबरदस्ती के खामे खा, ना वो कानून ना ना वो पार्लियामेंट से पास हुए ना कहीं, बस ऐसे ही डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल ने तीन पाँच ओएम निकाल दिए और पाँच ओएम निकाल के कहा कि आरक्षण में ऐसे होगा और वैसे होगा, भर्ती ऐसे होगी और वैसे होगी, सब हमारे खिलाफ।
तो उस समय संख्या सरकारी कर्मचारियों की ज़्यादा थी, वो इकट्ठे हुए तो लगा कि भाई सरकारी कर्मचारियों की संख्या ज़्यादा है, ये इकट्ठे हो गए हैं। तो उन्होंने कुछ किया तो दो तीन आरक्षण जो ओएम थे वो वापस हुए, बाकी दो नहीं हुए। वो भी लटकते रहे, कब लागू हुए, कब नहीं हुए। उसके बाद में फिर दूसरा तरीका निकाल लिया कि इनको ऐसा ना करके डायरेक्ट मत करो, क्योंकि डायरेक्ट करने से इनमें चेतना आ जाती है, ये इकट्ठे हो जाते हैं, इनको इकट्ठा नहीं होने देना है। तो कोर्ट में खामे खा वो पढ़ रहे हैं केस। केस तो पढ़ रहा है ये है कि ये टोपी अच्छी नहीं है और जजमेंट आ रहा ये है कि इसका कोट अच्छा नहीं है, इसका कोट उतार लिया जाए। अरे भैया, बात क्या चल रही है, जजमेंट क्या दे रहे हो, जजमेंट क्या ऑर्डर होते हैं, फिर उनके अगेंस्ट में लगाओ अपील, फिर अपील में लाखों रुपए खर्च होते हैं। हमारे लोग काबिल लोग हैं, लगे पड़े हैं, दो लोग यहाँ हैं, वो बताएँगे आपको कि मेहनत करने में हमारे लोग कम नहीं है, क्योंकि उम्मीद है कि भाई लड़ना चाहिए तो लड़ते हैं वो, तो वो लड़ते हैं, और भी लोग लड़ते हैं, पैसा इकट्ठा करते हैं, पैसा जाता है, जेब से भी भरते हैं लोग पैसा, कई बार समाज से नहीं आता। तो वो सारे के सारे लड़े, तो लड़के क्या करें, कोर्ट में लड़े तो फिर वो शासन के लिए, डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल के लिए ऑर्डर चला जाता है, स्टेटों के लिए चला जाता है, फिर स्टेट लेके बैठ जाती हैं, उसके ऑर्डर नहीं निकलते, फिर वहाँ से कोई ऑर्डर आता है, फिर उसके अगेंस्ट में केस लगाते हैं, फिर कोर्ट लेके बैठी रहती है महीनों तक, सालों तक, फिर कोई ऑर्डर आता है तो फिर वो डिपार्टमेंट उसकी वो ऑर्डर नहीं निकालता। मतलब मिल नहीं रहा, बूढ़े हो गए लोग, रिटायर हो गए, तो समस्या ही खत्म हो गई कि अब आरक्षण की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि नौकरियाँ ही खत्म कर दी। कह रहे ऐसे नहीं मानेंगे तो डिपार्टमेंट ही भेज दो, तो डिपार्टमेंट भेज दिए, ना रहेंगे डिपार्टमेंट और ना ना बचेंगी नौकरियाँ। तो कुछ डिपार्टमेंट अभी ऐसे हैं जिनमें वैकेंसी निकलती हैं या जिनमें होता है, तो पढ़े लिखे हमारे बच्चे करोड़ों में हो गए हैं और नौकरियाँ निकलती हैं दस बीस तीस पचास, उससे क्या भला होने वाला है। और मारा मारी रहती है, उम्मीद रहती है, तो लड़ते हैं उसके लिए भी। तो वो डिपार्टमेंट भी जाने वाले हैं। तो वो जो आरक्षण है उसमें कहा कि भाई ये जो डिपार्टमेंट रह गए हैं इसमें भी मत दो, तो कोर्ट में केस पड़ा हुआ है। तो मेरे पास एक बंदा आया, उसने कहा कि जो डॉक्टर के एस चौहान है हमारे सुप्रीम कोर्ट में एडवोकेट, उनके पास जाना है। क्या हुआ भाई? कह रहा जी वो मेरा प्रमोशन बनता था और मेरा प्रमोशन इग्नोर करके और उन्होंने बाकी लोगों को प्रमोशन दे दे दिया। तो मैं हंसा, मैंने कहा तू बेकार की फाइट कर रहा है, ये फाइट से कोई फायदा नहीं है, कुछ नहीं होने वाला। तो कह रहा जी नहीं मैं कैट में जाऊंगा, मैं कोर्ट में जाऊंगा, मैं इसमें जाऊंगा। जा भाई। कहने लगा चौहान साहब के पास चलो जरा सिफारिश हो जाएगी। तो मैं चल भाई। तो चौहान साहब ने बताया कि अभी कोर्ट में केस मत डालो, एक जजमेंट आने वाली है। वो जजमेंट आ गई, वो तीन महीने पुरानी बात थी, इस जजमेंट आ गई। वो ऐसी जजमेंट आई है कि उस पर जो कल सेमिनार हुआ है लखनऊ के अंदर, वो कहते हैं कि जी बीस साल के अंदर भी कुछ नहीं मिलने वाला, क्योंकि उन्होंने फिर फुटबॉल हमारी, यानी हमको फुटबॉल बना रखा है, हमको फिर उन्होंने कह दिया जाओ स्टेटों के पास, और स्टेट आपको आंकड़ा देंगी, डाटा देंगी, वो बताएंगी, फिर कुछ होगा, फिर कोर्ट में जाना, मतलब मिलने वाला नहीं है।
इसलिए मैं ये कहता हूँ कि ये जो एक्सरसाइज है, ये वो टनल है जो आगे से बंद है। देना नहीं है, जिसको देना होता है, उनको दस परसेंट आरक्षण इकोनॉमिक आधार पर दे देना था तो वो चार दिन में, दो दिन में लागू हो गया। मतलब इधर पास हुआ और वो असंवैधानिक है, वो कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है, वन कॉन्स्टिट्यूशनल है, फिर भी वो लागू हो गया और सुप्रीम कोर्ट में उसका केस पड़ा हुआ है, उसे कोई नहीं पूछता। तो अनकॉन्स्टिट्यूशनल बात हो गई और जो कॉन्स्टिट्यूशनल बात है, संवैधानिक बात है, वो नहीं हुई। तो समझ में कब आएगा आपको कि जिनके, जिनसे आप कोर्ट में लड़ने जा रहे हो, वो वही लोग बैठे हुए हैं। जिनसे आप डिपार्टमेंट ऑफ़ पर्सनल में जा रहे हो रिक्वेस्ट करने, वही लोग बैठे हुए हैं। जो इंप्लीमेंट करने वाले हैं, वही लोग बैठे हुए हैं। जो दफ्तरों में देने वाले हैं, वही लोग बैठे हुए हैं। जो स्टेट सरकारों में बैठे हुए हैं, वही लोग बैठे हुए हैं। भाई आप हो कहाँ? कहाँ हो आप? तो इसलिए बोलता हूँ कि भाई अगर बुद्धिमान के साथ में, अकलमंदी के साथ में उम्मीद का दामन थामोगे तो तो जीतोगे। और अगर बेवकूफ़ी के साथ में उम्मीद का दामन छापोगे तो ऐसे ही मर जाओगे जैसे वो बूढ़ा मर गया। क्योंकि वो उसे समझ में नहीं आया कि अगर कंबल नहीं आ रहा है तो वो अपना मनोबल बढ़ा लेता और वहाँ से निकल लेता। वो कंबल का इंतज़ार करता रहा, कंबल आया नहीं और मर गया। ये कंबल है जो आने वाला नहीं है और हम मर चुके हैं लगभग। कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि अब नौकरियाँ नहीं है, बीस परसेंट से नौकरियाँ कम है और ये भी पाँच सात साल में रिटायर हो जाएँगे और उनको प्रमोशन नहीं मिलेगा। एक सपना, एक उम्मीद रहती है, हमारा प्रमोशन होगा, कुछ घर में इज़्ज़त मिलेगी, कुछ पैसा फालतू हो जाएगा, हमारी चलेगी, थोड़ी उम्मीद रहती है। वो उम्मीद बेकार की उम्मीद है, उससे पूरा नहीं होने वाला है। तो करना क्या है? क्योंकि ये कोर्ट, ये जो सरकारें हैं, ये जो स्टेट गवर्नमेंट है, इनको कितना चेक करोगे, कितना देखोगे? सब कुछ तो चला गया, सब कुछ चला गया। मुझे याद है जब मैं दिल्ली के अंदर, दिल्ली का सरकारी कर्मचारियों का, दिल्ली प्रदेश का प्रधान होता था और उसके बाद तक भी मैं सरकारी कर्मचारियों के संगठन में रहा, तो वहाँ हर बार ये आता था कि आपके कोर्ट ने ऐसा कह दिया, वैसा कह दिया, तो वहाँ होती थी कि अरे भाई ये तो जजमेंट में गलत है, ये तो माना नहीं है, ये तो हमने मांगा नहीं, ये कोर्ट ने ज़बरदस्ती, जबरन मतलब कोर्ट में बात कुछ और करना है और जजमेंट कुछ और देना है और हमारे खिलाफ, फिर उसको लड़ो जाके, उसका रिव्यू पिटीशन डालो, उसमें लाखों रुपए लगता था। अच्छा, हमारे वकील का चेहरा नहीं चलता वहाँ, हमारा कितना भी ज्ञानी वकील हो उसकी वहाँ कोई औकात नहीं है, वहाँ फेस वैल्यू होती है, तो वहाँ वकील चाहिए जिसको जज सुन ले और जिसकी फेस वैल्यू है वो अपने फेस के चेहरे के पैसे लेता है और वो पचास हजार रुपए पेशी, एक लाख रुपए पेशी, दो लाख रुपए पेशी, और पेशी पे सिर्फ़ खड़ा होना है, कुछ हो या ना हो बात खत्म हो गई, तो पैसे पैसे जा रहे हैं। तो ऐसा लगा भाई सब लोग हंस रहे हैं, कोर्ट केस लड़ने वाला भी हंस रहा है क्योंकि वो हमारा आदमी नहीं है, जजमेंट देने वाला भी हंस रहा है क्योंकि वो हमारा आदमी नहीं है, जो जो सरकार की तरफ़ से वकील आया वो भी हंस रहा है क्योंकि हमारा आदमी नहीं है, हम ही पीछे खड़े होकर रो रहे हैं और हमारी समझ में कुछ आ नहीं रहा कि हो क्या रहा है। फिर वो डिपार्टमेंट ऑफ़ पर्सनल को चला जाता है कुछ हियरिंग के बाद में, वहाँ सब लोग हँसते हैं ये आगे इनको खड़ा रखो, फिर वहाँ से फिर धक्के खा के आते हैं स्टेट, तो स्टेट गवर्नमेंट हंसती है कि आगे, तो भाई कितनी जगह हंसाई कराओगे, कितना लोगों को हंसवाओगे?
क्या बिल्कुल ही मर गए या बिल्कुल समझ में नहीं आता? तो समझना चाहिए कि इसका जो परमानेंट इलाज है, वो इलाज वो नहीं है जो कोर्टों में ढूंढे जा रहे हैं। वो इलाज वो नहीं है जो सरकारों के पास ढूंढे जा रहे हैं। वो इलाज वो नहीं है जो वकीलों में ढूंढे जा रहे हैं। वो इलाज वो नहीं है जो जजमेंटों में ढूंढे जा रहे हैं। इलाज इसका वो है जो भारत के संविधान में है। और संविधान ये कहता है, जिसकी जितनी संख्या भारी, उसकी उतनी बात मानूँगा। तो संख्या बल लाओ। तो संख्या बल कहाँ से लाओगे? संख्या बल के तो टोटे पड़े हुए हैं। संख्या बल की तो हालत ऐसी खराब है जैसे किसी के घर में गेहूँ की बोरी रखी और वहाँ पे 500 चूहे कुतर के उसके टुकड़े टुकड़े कर जाएँ, टोटे टोटे कर जाएँ तो गेहूँ की बोरी का पता नहीं, गेहूँ का पता नहीं। बिखरे पड़े सब टुकड़े टुकड़ों में, गेहूँ की बोरी फटी पड़ी है, गेहूँ बेकार हुए पड़े हैं। उनतीस लाख तो संगठनों में टुकड़े पड़े हैं, जिसमें सरकारी कर्मचारियों के बहुत सारे हैं, जिसमें राजनीतिक पार्टियों के हैं, जिसमें धर्म के लोगों के हैं, जिसमें लड़कों के दलबल के हैं, जिसमें आर्थिक उद्धार करने वाले लोगों के हैं, जिसमें सामाजिक संगठन है सारे सारे। उनतीस लाख हैं भाई। और ये उनतीस लाख एक काम करते हैं समाज को जोड़ने का। भाई हंस हंस के पेट पकड़ लेना चाहिए किसी अनजान आदमी को कि उनतीस लाख टुकड़े समाज को जोड़ेंगे। मतलब इसका एक बोर्ड लगाना चाहिए हमको कि उनतीस लाख टुकड़े अलग अलग इकट्ठे होकर ये कह रहे हैं अलग अलग होकर कह रहे हैं कि हम समाज को जोड़ेंगे। अबे तुम अपने टुकड़े ही खत्म कर लो, समाज अपने आप जुड़ जाएगा। तुम अपने आप को खत्म कर लो, समाज जुड़ जाएगा हमारा तो। तुम आज ये घोषणा कर दो कि हम अपने संगठन सारे खत्म करते हैं, समाज जुड़ गया हमारा तो। और जोड़ना किसको है? छह हज़ार सात सौ तैतालीस जातियों को। कहते हैं हम जातियों को इकट्ठा करेंगे। अबे पागल हो गए हो क्या? जातियों को तो पहले ही बाबा साहब खत्म करके गए, तुमको दिखाई नहीं देती, हम क्या करें? अंधे हो तुम, चश्मा लगवाओ अच्छा वाला, नहीं तो अकल का खोलो दरवाज़ा। बाबा साहब ने जातियों को पहचाना, समझा, सारा काम करके गए तो उन्होंने S C S T OBC तीन धड़े में बदल दिया, मजबूरी में बदला मगर तीन धड़े में बदल दिया। और मंत्र दे के गए कि इन तीनों को एक करने के लिए बुद्ध के पास चले जाना। और बुद्ध को तो सीधा सीधा कह दिया कि ये तो धर्म है, ये तो रिलीजन है। भाई बुद्ध धर्म और रिलीजन नहीं है, बुद्ध एक जीवन जीने की साइंस है, वो पूरा जीवन जीने का मैथमेटिक्स है, वो संविधान है। संविधान जो बाबा साहब ने बनाया वो बुद्ध की किताब ही है, बस नाम बदल गया है। उस पर अगर हम लिख देते हैं कि रिटर्न बाय बुद्ध है तो वो संविधान वही है और दुनिया वही संविधान चलता है दुनिया के अंदर। तो वो बात मानी नहीं, वो भी लटक गए, वो भी झटक गए। तो ये जितने टुकड़े हैं इनसे परेशान थे, फिर संतों के डेरों के बाबा के इनके टुकड़े आ गए। तो भाई जनसंख्या बल कहाँ से लाओगे? और जब जनसंख्या बल नहीं लेके आओगे तो संविधान आपकी बात नहीं मानता, और जब संविधान आपकी बात नहीं मानता तो बचाएगा कौन? आप क्या सोचते हो कि बचाने के लिए आपको एमपी और एमएलए और कैबिनेट मिनिस्टर जो आपका है वो आ जाएँगे?
पूरे अगर आरक्षण कहीं लागू हुआ है सत्तर साल में, सेंट परसेंट, सौ परसेंट आरक्षण अगर कहीं लागू हुआ है तो वो एमएलए और एमपीओ का लागू हुआ है। सारे एससी एसटी की सीट भरी रहती हैं और आपको सुन के आश्चर्य होना चाहिए और अपना सर पीटना चाहिए कि दस साल के लिए आरक्षण था बस ये एमपी एमएलए का दस साल का आरक्षण था और इसको हर बार बढ़ा देते हैं। क्या कह के कि अभी शेड्यूल cast और शेड्यूल ट्राइब के जो लोग हैं वो इस लायक नहीं हुए हैं कि वो बिना आरक्षण के अपना प्रतिनिधित्व दे सकें, इसलिए इसमें उनके वेलफेयर के लिए हम दस साल के लिए इनका जो एमपी एमएलए बनने का प्रतिनिधि है, जो एमपी एमएलए बनने का जो नियम है, कानून है, उसको और बढ़ाते हैं, ये अमेंडमेंट हो जाती है। अरे भाई, ये जो लोग हैं, करोड़ों, जो तीस करोड़ लोग हैं, इनके अधिकार नहीं मिले हैं। एमपी एमएलए तो हमें एक भी नहीं चाहिए, हमें तो ये जो तीस करोड़ लोग हैं इनका अधिकार पूरा दे दो। ये जो इक्कीस परसेंट लोग हैं जिनका REARVATION बनता है वो हमें पूरा चाहिए, उस पर तो कोई बात नहीं करता, वो तो खत्म कर दिया। और ये जो दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, सात सौ जो ये एमपी एमएलए हैं, इनके लिए हर बार हर बार बढ़ा देते हैं, बिना मांगे बढ़ा देते हैं। क्यों बढ़ा देते हैं? क्योंकि ये आते हैं तो दूसरों की सीट पर जीत के। अगर ये आरक्षण दस साल के बाद खत्म हो जाता तो क्या होता? ये आरक्षण खत्म हो जाता तो हम जी जाते, क्योंकि हमें फिर कंबल की उम्मीद नहीं रहती, तो हम खड़े हो जाते कि भाई हमें अपना प्रतिनिधित्व भेजना है, कहाँ भेजना है? पार्लियामेंट में भेजना है। तो हम सारे इकट्ठे होके फिर सेपरेट इलेक्ट्रोल बना लेते अपना, और फिर हम अपने आदमी को वोट देते। क्योंकि जब आरक्षण नहीं है तो सीट कहीं की, जहाँ भी हमें खड़ा होना है होना है, तो हर जगह हमारा बंदा खड़ा होता, तो हमारे सारे बंदे इकट्ठे होते, तो हम मोल भाव करते कि बताओ भाई यहाँ सीट हम लेंगे, वहाँ सीट तुम लेना, यहाँ सीट हम लेंगे, वहाँ सीट हम लेंगे, तो हम तीस परसेंट सीटें ले जाते, क्योंकि तीस परसेंट हम हैं, और भी लोग आ जाते हमारे साथ में तो चालीस परसेंट सीट ले जाते। तो कंबल की उम्मीद छोड़ देते, मगर वो जानकार हैं, वो समझदार हैं, उन्होंने वो आरक्षण जिससे हमें फायदा होना है, जिससे हमारे बच्चों के पेट भरने हैं, जिससे हमें नौकरियाँ मिलनी है, जिससे हमारे बच्चे पढ़ने हैं, वो तो खत्म कर दिया। और जिस आरक्षण से गुलाम पैदा होते हैं, जिस आरक्षण से हमें नुकसान हो रहा है, और वो जो खत्म हो जाता है, जिससे हमें फायदा होता है, वो हर साल हर, हर बार बढ़ा देते हैं दस साल। और हमारे लोगों ने कभी ये आंदोलन नहीं किया कि हमको नहीं चाहिए एमपी एमएलए, भाई हमारे किसी काम के नहीं है। सत्तर साल में जितने भी अधिकार आए थे वो सारे सारे पार्लियामेंट से गए हैं या कोर्ट से गए हैं। पार्लियामेंट के अधीन होती है कोर्ट। अगर पार्लियामेंट एक बार पास कर दे कि ये चीज पास होती है और इसको शेड्यूल नाइन में हम रखते हैं, तो कोर्ट उसको छेड़ ही नहीं सकती। शेड्यूल नाइन के अंदर जो अधिकार रखे जाते हैं कोर्ट की वो जजमेंट से परे होते हैं, यानी पार्लियामेंट सुप्रीम होती है।
तो हमारे तो एमपी एमएलए बेकार हैं। जब एक बार वो हमारा कोई कानून नहीं बचा पाए, हमारा संविधान नहीं बचा पाए, तो हमने उनके REASERVATION से क्या लेना देना है? भाड़ में गया उनका REASERVATION, खत्म करो। हमारे कहने के बावजूद भी उसको खत्म नहीं कर सकते वो, और ना करेंगे, क्योंकि अगर वो REASERVATION खत्म हो गया तो आप यकीन मानना कि जिस दिन REASERVATION खत्म होगा संघ बन जाएगा ऑटोमेटिक। उस दिन संघ पूरे भारत में ऑटोमेटिक संघ बन जाएगा, ऑटोमेटिक, जैसे 2 अप्रैल 18 को बना, क्योंकि 2 अप्रैल 18 को ना कोई एमपी था ना कोई एमएलए था, तो हमारी जरूरत थी तो संघ बन गया। ये प्रकृति का नियम है कि जब आदमी कंबल का सोचना छोड़ देगा तो कितनी भी ठंड पड़े उसमें जी जाएगा, कितनी भी आग लगे उसमें जी जाएगा, क्योंकि उसको उसका मन, उसका मस्तिष्क, उसका शरीर पूरा काम करेगा फिर लगा के, क्योंकि वो जो गंदी उम्मीद है, जो बेकार की उम्मीद है, उसके भरोसे नहीं रहेगा। इसलिए ये जो उम्मीदें होती हैं, जो अंधी उम्मीदें होती हैं, ये हमें मार देती हैं। तो हमको अंधी उम्मीद में नहीं जीना, हमको इस टनल में नहीं जाना, उस गुफा में नहीं जाना जो आगे से बंद है, और हमको गुफा में जाना ही नहीं है। हमको तो भैया उस हॉल में जाना है जिसमें खूब सारी लाइट लगी हुई है, खूब सारा खाना है, बढ़िया बैंड बाजा बज रहा है, खूब रंग बिरंगे कपड़े पहन के लोग घूम रहे हैं, खूब हमारे बच्चों के हाथ में टॉफी और चॉक चॉकलेट हैं, खूब मस्ती आ रही है और खूब रंगोलियां हो रही है। हमको तो उस हॉल में जाना है, और उस हॉल में जाने का रास्ता संविधान से है और कहीं से नहीं है भाई। अगर उस मजेदार हॉल में आपको जाना है तो संविधान के साथ साथ जाना पड़ेगा। तो संविधान कहता है हॉल में जाने की एंट्री तब है जब संख्या बल इक्यावन परसेंट हो। अब लाओ इक्यावन परसेंट, उसने शर्त बता दी अपनी। संविधान तो बेईमानी नहीं करता। आपने जो संविधान बनाया है, आपके जो पिता मैंने संविधान बनाया है, वो गजब का बनाया है, सबके लिए बराबर है, आपके लिए बराबर है। लाओ, मगर जनसंख्या आपके पास है, आप उसका इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो 120 करोड़ होने का फायदा उठाना चाहिए सवर्ण लोगों को। चलो 120 में ओबीसी को समझ में नहीं आती है, या जितनी आती है वो जाने, उनका काम जाने, या जो आ सकते हैं आ जाएँ। तो बाबा साहब की जो संतान है, जो बुद्ध की संतान है, जो समण सारे लोग हैं, उन्हें तो समझ में आना चाहिए कि बाबा साहब ने साफ साफ कहा है, उंगली उठा के कहा हुआ है कि रास्ता इधर से जाता है तो इकट्ठे हो जाना चाहिए। तो इकट्ठे होने का काम है ये, जो ये समण संघ है ये इकट्ठे होने का है। तो ये देखा गया कि इकट्ठे होने में बीमारियाँ कौन-कौन सी हैं, कौन-कौन से वायरस हैं, कौन-कौन सा कोरोना है जो यहाँ घुसा हुआ है। तो वो कोरोना निकालो सारे सबसे पहले। तो देखा कि सबसे पहला कोरोना तो इस बात का है कि आदमी यूँ कहता है मेरा संगठन है, मैंने बनाया है, मैं फाउंडर हूँ, मैंने स्थापित किया है, और बड़े-बड़े बोर्ड लगाता है, संस्थापक, स्थापक, फलाना फलाना फलाना। अबे पागल हो गया क्या? ये जितने भी संगठन होते हैं, ये सारे के सारे जितने बनते हैं, ये ऑटोमेटिक प्रोसेस बनते हैं, वो मनुस्मृति पर आधारित हैं। मगर संघ जो बनता है वो हमारे बाप दादाओं ने पहले से स्थापित किया हुआ है। बुद्ध ने भी स्थापित नहीं किया, बाबा साहब ने भी नहीं किया, बुद्ध से पहले लोगों ने स्थापित कर रखा था। तो कोई पागल ये कहे कि जी इसके फाउंडर फलाना फलाना, तो पागल है वो। इसके फाउंडर हमारे दादा परदादा, दादी परदादी हैं, और हमें उनके नाम पते भी नहीं पता भैया। क्यों नहीं पता? क्योंकि इसमें कोई नेता नहीं होता समण संघ में, इसलिए कोई नेता आज तक इसमें मिलेगा नहीं।
तो नेता नहीं है। तो ये नेता का वायरस भी इसमें से खत्म है, फाउंडर होने का जो चस्का है उसका भी इसमें से खत्म है। तो इसमें पैसे नहीं लेता कोई, ये पैसा बड़ा ही बुरी बीमारी है। जैसे ही पैसा संघ में आया, संघ में गड़बड़ होनी शुरू हुई। पैसा आते ही गड़बड़ शुरू हो जाती है, इसलिए पैसे को दूर रखा हुआ है, छूना नहीं भाई पैसे को। जो तुम्हारा लगता हो वह मीटिंग सीटिंग में तुम वहीं अपना करो, काम खत्म करो, यहाँ कोई अकाउंट नहीं खुलेगा जिंदगी में, कभी जिंदगी में नहीं। और पब्लिक से तो भूल के भी ना पैसा लें, क्योंकि समण संघ ने कभी जिंदगी में पब्लिक से पैसा लिया नहीं, तो हमारी क्या औकात है कि हम पैसे के लिए यहाँ भी बढ़ दें या समण संघ में कोई प्रस्ताव भी ले आए। ये नेचुरल रूल है समण संघ के, मैंडेटरी रूल है। समण संघ में जिंदगी में पैसे का प्रस्ताव नहीं आ सकता। अगर कोई व्यक्ति प्रस्ताव लेके आता है कि जी समण संघ को पब्लिक से पैसा लेना चाहिए, तो वो समण घात है। ऐसा ही ठीक समण घात है राजनीति। समण संघ जिंदगी में राजनीति नहीं करेगा। जो व्यक्ति ये कहता है कि समण संघ राजनीति में जाना चाहिए, वो मूर्ख है, उसे अपना टेस्ट कराना चाहिए, अपना इलाज कराना चाहिए, किसी साइकियाट्रिक के पास जाना चाहिए। उसे पता नहीं है, क्योंकि ये समण संघ का फंडामेंटल रूल है, ये बेसिक रूल है कि समण संघ जिंदगी में कभी राजनीति में नहीं गया। क्यों नहीं गया? क्योंकि राजनीति के अंदर पावर होती है और पावर जो होती है वो आपको करप्ट कर देगी, और जब वो करप्ट हो जाएगा तो आपका संघ करप्ट हो जाएगा, तो संघ खत्म हो जाएगा। तो संघ सबसे बड़ा होता है, तो संघ को जिंदा रहना है, करप्ट नहीं होना है। तो राजनीति करनी है ना, क्योंकि राजनीति तो समण, जो समण लोग हैं उनको जाना चाहिए, वरना तो बमण लोग राजनीति में सारा काम कर देंगे, तो आप कैसे रूल बनाओगे, कैसे बजट में अपना हिस्सा लोगे, तो वो जरूरी है। तो समण संघ ये कहता है राजनीति में जाओ ना, मना कौन करता है, समण संघ नहीं जाएगा। समण संघ के लोग जितने जाना चाहें जाएं, मगर वो जितने भी लोग वहां राजनीति में जाएंगे, रहेंगे तो सारे समण ही, करेंगे तो समण का वेलफेयर ही, मगर समण संघ अलग इसलिए रहेगा क्योंकि राजनीति में ऊंच नीच होती है, पैसा फ्लोरिश होता है, करप्शन होता है, वहां पर करप्शन किया जा सकता है। उसकी आंच अगर समण संघ पे आई तो आप एक ही बार राजनीति कर पाओगे, फिर समण संघ जिंदगी में दोबारा से किसी को राजनीति के लिए भेज नहीं सकता। इसलिए इनडायरेक्ट रहेगा इन्वॉल्व। इनडायरेक्ट मतलब जिसको राजनीति करनी है शौक से जाए, बढ़िया ताजमहल पहन के जाए, गाजे बाजे के साथ जाए, धूमधाम से जाए और समण संघ के लोगों का खूब भला करे, करना चाहिए। बाबा साहब ने संविधान बनाया, बाबा साहब ने राजनीतिक स्टेटस दिया है, बाबा साहब ने राजनीतिक पार्टी बनाई है, हमारा हक है, हमारा अधिकार है। मगर कोई ये प्रस्ताव लाए कि समण संघ को जाना है तो वो बेवकूफ है, नादान है, उसको पता नहीं है, क्योंकि समण संघ ने राजनीति का दरवाजा बंद नहीं कर सकता है। तो इसलिए कोई अगर ये कहता है कि राजनीति समण संघ को राजनीति में करना चाहिए, तो वो समण संघ का घातक है, वो तो समण संघ को खत्म करने का प्रस्ताव लेकर आ रहा है, इसलिए ये प्रस्ताव नहीं आ सकता यहाँ। तो समण संघ धार्मिक भी नहीं है, रिलीजियस नहीं है। कोई व्यक्ति कहे कि इसमें तो बुद्ध हैं, भाई बुद्ध धार्मिक नहीं है, बुद्ध धर्म नहीं है, बुद्ध रीजन नहीं है, बुद्ध ने कोई रीजन नहीं दिया। बुद्ध तो एक पद्धति है जीने की, जो ये कहते हैं चोरी नहीं करनी है, आपने व्यभिचार नहीं करना है, आपने हत्या नहीं करनी है, आपने झूठ नहीं बोलना है, आपने पाप नहीं करना है। ये जो नियम दिए हुए हैं जीवन जीने के, जीवन जीने की पद्धति है, ये बुद्ध ने दी हुई है। बुद्ध ने कब कहा है कि राजा कितनी वोट है, रानी कितनी वोट है, या राष्ट्रपति ऐसे बनेगा या राष्ट्रपति नहीं, वो संविधान में है, जो मॉडर्न हिस्ट्री में आया हुआ है, वो अलग काम है, बुद्ध का काम अलग है। तो बुद्ध लोगों के जीवन के मानव जो वैल्यू है उसमें इंटरफेयर करते हैं, लोगों के जीवन सुधारने के नियम दिए हुए उन्होंने। पूरी दुनिया में जितने भी लोग हैं, साढ़े सात अरब लोग हैं, उन सबके बुद्ध हैं, मगर रिलीजन नहीं है, धर्म नहीं है। इसलिए बुद्ध ने ना कोई मठ बनाया, ना कोई रिलीजन बनाया। एक बार जो महावीर जैन है, महावीर जैन एक्सपायर हो गए तो उनके चेले आपस में लड़ने लगे, मैं गद्दी का मालिक बनूँगा, मैं बनूँगा। तो एक भिक्खु तो भिक्खु दौड़ा दौड़ा आया, कहने लगा भंते भिक्खु तथागत वहाँ महावीर चले गए हैं, उनके चेले लड़ रहे हैं गद्दी के लिए, बड़ी बुरी स्थिति हो रही है, बड़े लोग कह रहे हैं कि बताओ ये कैसे महावीर के चेले हैं जो गद्दी के लिए लड़ रहे हैं। देखो आपके बाद ऐसा ना हो कि यहाँ भी ऐसा हो और आपके नाम पर लोग थूकें, तो आप ना अभी गद्दी का मालिक बना जाओ, अभी किसी को बना जाओ। तो वो बुद्ध ने कहा कि भाई तेरे को कोई संशय है तो पूछ ले, और किसी को भी कोई कोई संशय है तो पूछ लो, धम्म में कोई संशय ना रहे। और यहाँ जितने भी लोग हैं वो अभी मैं ज़िंदा हूँ, जितना मेरे पास आता था ज्ञान वो सारा मैंने बता दिया है। और मेरे बनने के बाद धम्म का जो मालिक है धम्म रहेगा। अगर तुम्हें मुझसे मिलना हो, कुछ पूछना हो तो धम्म को देखना, तो धम्म रहेगा। धम्म का मतलब है प्राकृतिक नियम रहेंगे, वही चलते रहे। और बुद्ध के बाद में कोई गद्दी डेवलप नहीं हुई, बुद्ध के बाद में कोई शासन ऐसा डेवलप नहीं हुआ, ना कोई मठ बना। ये जितने मठ बनाए हैं अब बनाए लोगों ने, और कहाँ से बनाए, मनुस्मृति देख के बनाए हैं। जितने भी मठाधीश घूम रहे हैं धम्म में, जो जगह जगह मठ बना के बैठे हुए, उनसे पूछो कि बुद्ध ने कौन सा मठ बनाया, कौन सा विनय पिटक में, तो इनके पैरों के नीचे से मट्टी खिसक जाएगी। और लोग अभी पूछेंगे इनसे कि भैया ये क्या कर रहे हो। बुद्ध ने तो ये कहा है कि भिक्खु जीवन भर चलते रहो, बहुजन के हित के लिए, बहुजन के सुख के लिए, सभी लोगों के सुख के लिए, ये काम उन्होंने कहा था। तो ये चीज सार इसमें सारी सारी समण संघ के अंदर है। समण संघ ज़िंदगी में कभी मठ नहीं बनाएगा, ना कोई बिल्डिंग बनाएगा, ना पैसा इकट्ठा करेगा। क्यों बनाए? पूरा भारत हमारी बिल्डिंग, पूरा भारत हमारा घर है, कहीं बैठ जाओ, हमने क्या ज़रूरत है, हम क्यों अलग से बिल्डिंग बनाएँगे। इसलिए यहाँ ये दिक्कत भी नहीं रहेगी। ये सारे वायरस यहाँ से खत्म कर दिए, यहाँ कोरोना नहीं आ सकता, यहाँ यहाँ कोई ऐसी गलती नहीं है। तो यहाँ सब बराबर हैं, तो यहाँ कोई पद नहीं, यहाँ कोई पोस्ट नहीं, यहाँ कोई प्रतिभा, यहाँ कोई प्रतिष्ठा नहीं है। तो यहाँ कोई व्यक्तिवाद भी नहीं है, कोई व्यक्तिवाद नहीं, यहाँ सारे बराबर हैं। यहाँ नर को सर और महिलाओं को बहन कह के बोला जाता है, क्योंकि भंते बुद्ध ने सिखाया कि सबको समानता से बोलना भी है। भाई समानता तो तभी होगी ना जब खाने में समानता हो, बैठने में समानता हो, बात करने में समानता हो, खाली कहने से थोड़ी होगी। तो यहाँ बैठने में भी समानता है, क्योंकि बुद्ध के साथ में सब लोग ज़मीन पे बैठा करते थे, तो यहाँ भी ज़मीन पे बैठते हैं। और अगर कुर्सी पे बैठेंगे तो भैया अपनी कुर्सी का पैसा खुद देना पड़ेगा, तो सारे कुर्सी पे बैठेंगे, तो सब बराबर बैठते हैं। तो बराबर खाना खाते हैं। खाना बराबर कैसे खाते हैं? सब अपना अपना खाना लेके आते हैं मीटिंग में, छह पराठे अचार के साथ में, अचार एक तरफ़ सबका मिला देते हैं, पराठे एक साथ मिला मिला देते हैं, और फिर वो संघ का खाना हो जाता है, सब लोग एक साथ, तो सब अपना खाना अपने आप खाते हैं।
तो यहाँ काम सारे करते हैं, ऐसा नहीं है भाई कुछ लोग काम करेंगे, क्योंकि यहाँ कोई पद नहीं है तो पदाधिकारी नहीं है तो काम सबको करना पड़ेगा। तो आप ये कह सकते हो यहाँ तो सारे पदाधिकारी हैं, सभी यहाँ सारे सारे जितने भी लोग हैं वो समण के मेंबर हैं, क्योंकि यहाँ मेंबरशिप भी सबकी है। कोई कहीं भी किसी भी पार्टी में हो, किसी भी संगठन में हो, चाहे वो उनतीस लाख संगठन में है, चाहे वो लड़के हैं, चाहे वो औरत है, चाहे वो माँ के पेट में बच्चा है, अगर वो समण है तो वो समण संघ का मेंबर है, तो सबका राइट है। तो यहाँ कोई फार्म नहीं भरा जाता, यहाँ कोई फॉर्मेलिटी नहीं, यहाँ आपको कोई रोक नहीं सकता। अगर कहीं समण समाज की, we the people की समण संघ की मीटिंग लगती है, आप समण हो तो आप आ सकते हो, बैठो, बस मस्त होके बैठो, आराम से पूछो, आपका हिस्सा है। हाँ, ज्यादा काम कर, काम करोगे तो आप फिर वहां स्पोक कहलाओगे, यानी कि प्रवक्ता कहलाओगे, महापुरुष होगे। तो यहाँ हमारे मन की कोई बात नहीं है, यहाँ कोई भी समण जो भी है उसका अपना कोई विचार नहीं है। मैं जो यहाँ लगातार बोलता हूं या मेरे बाद जो लोग बोलेंगे या जो पहले बोल चुके हैं या जो बुद्ध ने बोला है या जो डॉक्टर Ambedkar ने बोला है, ये विचार हमारे नहीं है, ये हमारे दादा दादी परदादा परदादी के विचार हैं, जो लगातार हमारे जो लोग हैं उसको अपने अपने सरल शब्दों में, अपनी अपनी सरल भाषा में बताते रहते हैं। तो हम वही बात बताते हैं, हमारा अपना विचार हो ही नहीं सकता, क्योंकि हमारा सारे विचार समण के विचार हैं और समण के सारे विचार वो विचार हैं जो बुद्ध ने दिए हैं, जो बाबा साहब ने दिए हैं, जो उन्होंने वहां से लेकर रीडिस्कवर करके लिखे हैं। बेसिकली जैसा बुद्ध ने बताया था कि जितने भी बुद्ध पहले आए या जितने भी बुद्ध आएंगे, बुद्ध का मतलब जिनको बोध हो जाए, जिनको bodhi प्राप्त हो जाए, तो किसी को भी हो सकती है, वो सारे के सारे वही विचार देंगे, वही बात कहेंगे जो मैं कह रहा हूं। अगर बुद्ध होगा और सम्यक सम होगा तो एक ही विचार चलेगा। तो आपको ताज्जुब होगा कि कबीर साहब भी वही बात करते हैं, रविदास भी वही बात करते हैं, बाबा साहब ने भी संविधान में वही बात लिखी है और बुद्ध ने भी पुराने बौद्धों की वही बात बताई है। और यहाँ समण संघ के अंदर भी सारी बात वही है। यहाँ कोई व्यक्ति अपना नया विचार लेके नहीं आ सकता, क्योंकि फैसला जो करता है संघ करता है, व्यक्ति नहीं करता। व्यक्ति करप्ट हो सकता है, संघ नहीं हो सकता। ये संघ का नियम है, पहले से चला रहा है। तो यहाँ कोई बात अगर कोई लेके आता है, कोई आदमी आके बात ये कहे कि मैं तो तीन दिन डांस करना चाहता हूं और समण संघ का प्रचार करना चाहता हूं, तो समण संघ उस पर बैठेगा, चर्चा करेगा कि इसका डांस करना समाज के लिए ठीक है या नहीं है, नाच कर प्रचार करना ठीक है नहीं है। तो समण संघ जो कानूनी राय होगी और जो सर्वसम्मत से प्राकृतिक नियम हो उस पर चर्चा करेगा कि भाई नाच कर प्रचार करना ठीक है या नहीं है। चर्चा होगी, हाउस में पास होगा तो होगा, और हाउस में वही पास होता है जो प्राकृतिक नियम से ठीक होता है। इसलिए यहां आप आके देखिए, इसको बोलते हैं एही पस्सी को। हर व्यक्ति जितने भी आए हैं अब तक, जितने भी आए हैं, उन्होंने कहा है कि भाई कोई जोर जबरदस्ती दबाव नहीं है, अपने बच्चे बचाने हैं, अपने आप को बचाना है, अपने आप को शुद्ध करना है, अपने बच्चों को जीवन दान दे, देना है, उनको नौकरी देनी है, उनको पढ़ाना है, उनको लिखाना है, उनको खेत खलियान देने हैं, उनको फैक्ट्री देनी है, उनको इंडस्ट्री देनी है, तो इकट्ठा होना पड़ेगा। तो इकट्ठे होने के लिए ये आपके लिए घर है, पुराना घर है और ये टेस्टेड घर है, पहले भी जीते थे जब जुड़े थे। तो आओ और देखो, आके देखने की कोई फीस नहीं करती यहाँ। आओ और देखो, आओ और देखो, आओ और देखो का मतलब होता है यही पस्सी को। ये बुद्ध कहा करते थे। बुद्ध से बड़े सारे लोग आते थे, अरे अरे मुंडे क्या पढ़ा रहा है? जितने मुंडे लोग हैं वो सारे भिक्खू होता थे। मुंडे या मुंडका या मुंडी जितनी भी हैं, ये सारे मुंडे जितने लोग हैं, ये सारे सारे बुद्ध और बुद्ध के शिष्य हुआ करते थे। कह रहे अरे मुंडे क्या पढ़ा रहा है? तो कहते थे आओ आके देखो क्या पढ़ा रहे हैं, बैठो यहाँ बैठो। तो सवालों के जवाब बाद में देते थे, कहते पहले सुनो करो देखो। तो लोग कहते बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं। तो भीड़ बढ़ती गई, भीड़ बढ़ती गई, भीड़ बढ़ती गई और बहुत सारे लोग फोकट में काम करते थे सब, कोई तनख्वाह वनख्वाह नहीं मिलती थी, क्योंकि अपना लाओ अपना खाओ। वैसे ही यहाँ समण संघ में हो रहा है कि यहाँ day by day, day by day, day by हर दिन हर दिन यहाँ लोग बढ़ रहे हैं और जिलों में मीटिंग हो रही है और लगातार जूम पर मीटिंग हो रही है। अब तो जूम पूरे दिन बिजी रह रहता है, जूम पर डेली हर समय मीटिंग होती है और अब अपने अपने जूम पर भी लोगों ने मीटिंग लगानी शुरू कर दी है। और कोरोना खत्म लगभग हो चुका है, जैसे ही कोरोना खत्म हो रहा है उसकी मीटिंगें फिक्स होने लगी है। नागपुर की हो गई, अमरावती की हो गई, इधर बहादुरगढ़ की मीटिंग फिक्स हो गई, उधर लखनऊ की मीटिंग फिक्स हो गई। ये मीटिंगें लगातार लगातार चल रही है। इसलिए आप आइए और देखिए, आइए और देखिए, अच्छा लगे तो चलाइए रहिए, अच्छा ना लगे तो हमको बताइए कि समण संघ में कोई बुराई नहीं होती, कोई कमी नहीं होती। हो सकता है फिर भी कोई कमी आ गई हो तो समण संघ तुरंत उसको दूर कर लेता है। और ये आखिरी उम्मीद है आपकी, क्योंकि मौसम बड़ा गर्म हो गया है बाहर। अगर आप अपने घर में नहीं आए तो गर्म हवाएं आपको झुलसा देंगी, आपके बच्चों को जला देंगी। ये गर्म हवाएं चारों तरफ बह रही हैं, ये गर्म हवाएं आती जाती रहती हैं, इसलिए अपने घर में आ जाइए जितनी जल्दी हो सके। और जितने संगठन हैं उनको कहिए कि भाई संघ में आइए और संघ में आके रहिए, और उनसे कहिए कि भाई आप, हमने आपको पैसा दिया, बात नहीं बनी, परिणाम नहीं आए, अब हम आपको पैसे देंगे तब इकट्ठे होके आओगे जब। क्योंकि पहले भी जुड़े थे, जीते थे, फिर जुड़ेंगे, फिर जीतेंगे, जब जुड़ेंगे जब जीतेंगे, अभी जुड़ेंगे अभी अभी जीतेंगे, और जितने जुड़ेंगे उतने जीतेंगे। और जिद जुड़ने की है, जिद जिंदा रहने की है, और हर हालत में जुड़ेंगे। दुनिया की कोई ताकत हमको रोक नहीं सकती, रोकने बहुत आएंगे, मगर इस बार रोकेगी कैसे? क्योंकि यहाँ पद नहीं, प्रतिष्ठा नहीं, पैसा नहीं, यहाँ कोई झगड़ा नहीं होता। अब यहाँ सिर्फ भाईचारा और प्यार है। आओ अपनी रोटी लाओ, खाओ और बैठो और जाओ। आओ अपनी रोटी लाओ, खाओ, जोड़ो और जुड़ो, जोड़ो जुड़ो जोड़ो जुड़ो। यहाँ कोई झगड़े की चीजें ऐसी है नहीं, इसलिए यहाँ प्यार मोहब्बत सब है, भाईचारा है। बाकी जो चर्चा अब होगी वो संविधान पे होगी। आप लोग जम के जो सवाल पूछना चाहें उसके आरक्षण के ऊपर पूछें। हालांकि हमें मिलने वाला कुछ नहीं है, मगर फिर भी अपना ज्ञान बढ़ाने के लिए देखें कि कैसे कैसे हमको मारा जा रहा है और कैसे कैसे हमारे आरक्षण को खत्म किया जा रहा है और कैसे कैसे ट्रिक हैं, ये आपको लड़ने में मदद देंगी। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ saranam gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi saṅghaṃ saranam gacchāmi.
Sadhu, sadhu.